नमस्कार दोस्तों, स्पेक्ट्रम पार्ट 59 वीडियो में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। सबसे पहला Vokkaliga Sangha, फिर Justice Movement. Justice Movement के साथ हम लोग मद्रास प्रेसिडेंसी एसोसिएशन था ये भी देखेंगे, मद्रास नेटिव एसोसिएशन क्या था ये भी देखेंगे, साथ साथ बॉम्बे एसोसिएशन भी देखेंगे। Self Respect Movement के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे एक बहुत बड़े लीडर थे पेरियार, उनके बारे में बात होगी। Temple Entry Movement के बारे में बात करेंगे, Indian Social Conference के बारे में बात करेंगे, Wahabi Walliullah Movement के बारे में बात करेंगे। इसके बाद अगर समय बचता है तो टीटू मूर मूवमेंट और फराइजीज मूवमेंट, ये भी मैं कोशिश करूंगा कि आज के वीडियो में कवर करवा दूं। देखता हूं कितना समय लगने वाला है। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, I hope आपने किताब खरीद ली होगी। वीडियो पे लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप वीडियोस को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। इन वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए आप Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो और मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों Vokkaliga Sangha के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन स्पेक्ट्रम में दी नहीं है, ठीक है, और ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेने की जरूरत भी नहीं है। Vokkaliga Sangha के बारे में आप ये याद रखिए, मैसूर नाम की जो जगह है बेंगलुरु के पास, वहां पे लॉन्च हुआ था। हालांकि मैसूर सेंटर था आपका टीपू सुल्तान और हैदर अली की ताकत का, इसके बारे में मैंने मैसूर वॉर्स भी बता रखे हैं। Vokkaliga Sangha ने एक एंटी ब्राह्मण मूवमेंट लॉन्च किया था 1905 में। तो वही बात है कि जो अपर कास्ट की डोमिनेशन थी उसके अगेंस्ट था ये Vokkaliga Sangha. बस इतनी इंफॉर्मेशन इनफ है। मेन चीज है Justice Movement. Justice Movement एक मेजर चीज है, इसको मैं समझाता हूं आपको। देखिए, Justice Movement की शुरुआत हुई थी मद्रास प्रेसिडेंसी में, और इसको शुरुआत किसने की, शुरुआत किसने की थी? C N Mudaliar, T M Nair और पी त्यागराज। इन तीनों ने मिलकर मद्रास प्रेसिडेंसी में शुरुआत की किसकी? Justice Movement की। First of all Justice Party के मेंबर्स थे नॉन ब्राह्मण्स। इनका यह कहना था कि भैया जो नॉन ब्राह्मण्स हैं, जो अपर कास्ट में जो लोग नहीं हैं, उनको लेजिस्लेचर में आप रिप्रेजेंटेशन दीजिए। और इस Justice Movement के पैरेलल आप देखोगे दोस्तों कि जो कांग्रेस पार्टी थी ना, Congress party, Indian National Congress की बात कर रहा हूं, इंडियन नेशनल कांग्रेस में जो नॉन ब्राह्मण लोग थे उन्होंने एक और एसोसिएशन शुरू किया जिसका नाम था Madras Presidency Association. Madras Presidency Association के बारे में आपको बेसिक इंफॉर्मेशन दूं तो basically it was a faction of Indian National Congress. Okay, Indian independence से पहले एग्जिस्ट करता था। Justice पार्टी नॉन ब्राह्मण्स को प्रमोट करती थी मद्रास प्रेसिडेंसी में, तो Justice पार्टी एक अलग पार्टी थी। Justice पार्टी को किसने बनाया ये मैंने आपको बता दिया। इंडियन नेशनल कांग्रेस में जो नॉन ब्राह्मण्स थे उन्होंने क्या बनाया? उन्होंने बनाया Madras Presidency Association. Madras Presidency Association कब बना? 20 सितंबर 1917 को एक मीटिंग हुई थी नॉन ब्राह्मण कांग्रेस लीडर्स की चेन्नई में, जिसमें प्रोमिनेंट लीडर्स थे E V Ramaswamy, V Kalyan Sundaram, P Varadarajalu Naidu and Goti Keshava Pillai, G K Pillai.
कभी उतनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन नहीं है ये मद्रास प्रेसिडेंसी एसोसिएशन को लेके, चूंकि Justice Movement बताया, जस्टिस पार्टी, तो जस्टिस पार्टी ने मद्रास प्रेसिडेंसी में एक मूवमेंट छेड़ा। इस मूवमेंट के तहत नॉन ब्राह्मण्स को बोला गया कि लेजिस्लेचर का मेंबर बनाए जाइए। यही मूवमेंट इंडियन नेशनल कांग्रेस के भी एक फैक्शन ने शुरू किया जिसमें नॉन ब्राह्मण मूवमेंट्स थे। अभी जब बात आती है दोस्तों मद्रास प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की, तो जस्ट एक इसी तरीके के नाम का एसोसिएशन है जिसका नाम है मद्रास नेटिव एसोसिएशन। ये मद्रास प्रेसिडेंसी एसोसिएशन और मद्रास नेटिव एसोसिएशन अलग अलग है। मद्रास नेटिव एसोसिएशन 1849 में बनाया गया था। किसने बनाया था? गजूलू लक्ष्मी नरासु चेट्टी, जीएल चेट्टी, गजूलू लक्ष्मी नरासु चेट्टी, याद रखिएगा। इस मद्रास नेटिव एसोसिएशन का काम क्या था कि भैया राइट्स ऑफ इंडियंस, इंडियंस के राइट उनको पूरी तरीके से लिख सक मिल सकें, इसलिए ये लोग पिटीशन करते थे अंग्रेज सरकार के सामने। चूंकि 1850s में केवल आप कह सकते हो कि मॉडरेट ही अवेलेबल थे। इनफैक्ट मॉडरेट्स का कंसेप्ट भी 1885 के बाद आएगा जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनेगी। तो आप कह सकते हो कि ये 1849 की बात है, 1852 की बात है। तो उस समय पे कुछ ऐसे एलीट लोग खड़े हुए जिन्होंने इंडियंस के लिए हक मांगना शुरू किया, किससे? अंग्रेजों से। अभी मद्रास में बना मद्रास नेटिव एसोसिएशन। उसी तरीके से 26 अगस्त अठारह सौ बावन को बॉम्बे में बनेगा बॉम्बे एसोसिएशन। तो जो बॉम्बे की पब्लिक थी उनके ग्रीवेंसेस को ब्रिटिश अथॉरिटीज के पास पहुंचाया जा सके तो बॉम्बे एसोसिएशन बना 26 अगस्त अठारह सौ बावन को। मद्रास नेटिव एसोसिएशन बना 1849 में गजूलू लक्ष्मी नरासु चेट्टी ने बनाया। और मद्रास प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बनेगा 20 सितंबर 1917 को। आप फर्क समझ रहे हैं ना कितना बड़ा फर्क है। ओके ठीक है, तो Justice Movement बता दिया आपको, मद्रास प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बता दिया, मद्रास नेटिव एसोसिएशन बता दिया, बॉम्बे एसोसिएशन बता दिया। चारों एसोसिएशंस अलग अलग हैं, याद रखिएगा। अब हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट पे आते हैं जिसका नाम है self respect movement. Self respect movement की शुरुआत होगी कब? 1925 में। 1925 में होगा क्या कि एक लीडर थे आपके साउथ इंडियन के, एस रामनाथन। एस रामनाथन ने किसको इनवाइट किया? ईवी रामस्वामी जी को। ईवी रामस्वामी जी को तमिलनाडु में एक मूवमेंट की शुरुआत करने की बात की गई। इस मूवमेंट को बोला गया Self Respect Movement, जिसको आप द्रविडियन मूवमेंट भी बोलते हैं। इस द्रविडियन मूवमेंट का काम क्या था? Demanding equal rights for the backward class. तो भैया बैकवर्ड क्लास को आप बराबर के अधिकार दो। और उस समय पे एक और मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी थी, राइट्स फॉर वुमेन। वुमेन को आप पूरा का पूरा अधिकार दीजिए। तो यहां पे ईवी रामस्वामी जी, जिनका पूरा नाम था ईवी रामस्वामी नायकर, ठीक है, मिड नाइनटीन ट्वेंटीज में यानी 1925 के दौरान इन्होंने ये द्रविडियन मूवमेंट की शुरुआत की, Self Respect Movement की शुरुआत की। इसका काम क्या था? ये जो ब्राह्मणिकल रिलीजन है, ये जो धर्म के ठेकेदार हैं, ये जो धर्म के कब्जा करके बैठे हैं और जो लोअर कास्ट हैं, इनको ऊपर नहीं आने दे रहे हैं, इनको हटाना है। Exploitation of the lower caste को बंद करना है। ब्राह्मण प्रीस्ट ने अपने हाथ में ये जो पावर को कंसोलिडेट कर रखा है, इसको तोड़ना है। ठीक है, फिर आप देखोगे बहुत सी चीजों के अगेंस्ट आवाज उठाई इस मूवमेंट ने। उस समय पे क्या होता था कि अगर किसी भी घर में शादी हो तो अभी उस घर में शादी में अगर मंत्र पढ़ने तो किसको बुलाया जाएगा? पंडित जी को बुलाया जाएगा। वो पंडित जी हमेशा ब्राह्मण होंगे। तो Self Respect Movement के लीडर्स ने क्या बोला, ईवी रामस्वामी नायकर जी ने क्या बोला कि देखिए शादी एक ऐसा बंधन है जो कोई भी पूजा करा के करा सकता है। पूजा कराने के लिए किसी ब्राह्मण पंडित को बुलाने की जरूरत नहीं है, कोई भी प्रीस्ट बन के ये पूजा करा सकता है। एक ब्राह्मण का प्रीस्ट होना यहाँ पे जरूरी नहीं है। तो आप यहां देखोगे दोस्तों, जैसा कि इस मूवमेंट का नाम था Self Respect, मतलब कि ये मूवमेंट लोगों के Self Respect की बात करता था, लोगों को सोसाइटी में Self Respect मिले और खासकर उन लोगों को जिनको हमेशा से पीछे की तरफ ढकेला गया है, जो सो कॉल्ड बैकवर्ड क्लासेस को बिलोंग करते हैं, उनको Self Respect मिले। Self Respect को तमिल लिटरेचर में क्या नाम दिया जाता था? तान मानम या सूर्य मर्यादाई, सुय मर्यादाई या तान मानम। तो भाई बोला गया कि तमिल लिटरेचर में तान मानम या सूर्य सुय मर्यादा यानी Self Respect की यहां पे बात की गई। ठीक है, आगे आप देखोगे कि भाई पेरियार रामस्वामी, और पेरियार रामस्वामी को इनवाइट किसने किया था? रमनाथन जी ने। मैंने शुरुआत में बताया एस रमनाथन जी ने इनवाइट किया था। तो एस रमनाथन जी और पेरियार रामस्वामी दोनों मिलकर काम कर रहे थे। यहाँ पे ईवी रामस्वामी नायकर को पेरियार भी कहा गया। तो भैया इंडिविजुअल्स में Self Respect लेके आओ, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन को बंद करो। और खास बात दोस्तों यहाँ पे ये कि पेरियार जी के व्यूज आपको यहाँ पे समझने बहुत जरूरी है। पेरियार जी ने बोला कि ये देश में जो गांधी जी हैं, नेहरू जी हैं, ये जिस तरीके के मूवमेंट को चला रहे हैं वो पॉलिटिकल फ्रीडम मांग रहा है। लेकिन मान लीजिए हमको पॉलिटिकल फ्रीडम मिल भी जाती है तो भी इंडिविजुअल फ्रीडम नहीं मिलेगी, क्योंकि इंडिविजुअल फ्रीडम का तो मतलब ये है कि हर एक इंसान को ये हक है कि वो अपने हिसाब से काम कर सके। अभी पॉलिटिकल फ्रीडम मिल भी जाएगी तब भी हर एक इंसान को वो हक नहीं मिलेगा कि वो अपने हिसाब से काम कर सके। ट्रू फ्रीडम का मतलब क्या था पेरियार जी के लिए कि सेल्फ फ्रीडम हो, एक इंसान के पास ये हक हो कि वो कुछ भी कर सके। तो अगर उसको किसी एक पर्टिकुलर पर्सन से शादी करने का मन है तो वो उससे शादी कर सके। अगर कोई लेडी है जिसका पति मर गया है तो जरूरी नहीं है कि उस लेडी को जिंदगी भर विडो रह के रहना पड़े, गालियां सुननी पड़े, अत्याचार सहने पड़े, जरूरी नहीं है, उसको भी रीमैरी करने की राइट होने चाहिए। तो Self Respect Movement विडोज के लिए भी लड़ा, Self Respect Movement वुमेन्स के राइट के लिए भी लड़ा, और Self Respect Movement जो लोअर कास्ट के लोग थे जिनको धर्म के ठेकेदारों ने साइड कर दिया था उसके लिए भी लड़ा।
ओके, और पॉलिटिकल फ्रीडम भी इनके लिए इंपॉर्टेंट थी, बट पॉलिटिकल फ्रीडम से पहले इनके लिए इंपॉर्टेंट थी सेल्फ फ्रीडम, इंडिविजुअल फ्रीडम। तो इनकी प्राइमरी डिमांड्स क्या थी कि भैया मेन और वुमेन के साथ बराबरी का व्यवहार, इकोनॉमिक पैरिटी, तो सोसाइटी में ऐसा ना हो कि एक तबका ऐसा निकला जो बिल्कुल ही गरीब गरीब हो गया, नीचे की तरफ झुकता चला गया, और एक तबका ऐसा निकल के आया जो बहुत ही ज्यादा अमीर हो गया। कास्ट के अगेंस्ट बात करते थे, कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट बात करते थे, रिलीजन के बेस पे जो सोसाइटी बैठी हुई थी उसके अगेंस्ट बात करते थे। अभी कास्ट के अंदर भी वर्ण बांट रखे थे, गोत्र बांट रखे थे, इन सब चीजों के अगेंस्ट बोलते थे। देश के सिटीजन्स की जनरल यूनिटी की बात करते थे, देश के सारे सिटीजन्स के अंदर फ्रेंडशिप की बात करते थे। और एक चीज थी चैस्टिटी, वुमेन की चैस्टिटी उस समय पे एक बहुत बड़ी चीज थी। क्या था ना, उस समय पे जो अपर क्लास हिंदू सोसाइटी थी उसमें जो आदमी हुआ करते थे ना, उन आदमियों के पास मर्दानगी दिखाने के लिए कुछ और नहीं था, तो वो कहाँ मर्दानगी दिखाते थे? लेडीज पे। तो लेडीज को दबा के रखो, उनको घर से बाहर मत निकलने दो, ज्यादा बोले तो दो तीन थप्पड़ लगा दो, इस तरीके से लेडीज को परेशान करते थे। और लेडीज से क्या कहा जाता था कि आप अपनी चैस्टिटी को मेंटेन करिए। चैस्टिटी का मतलब क्या होता है, देखिए मैं बिल्कुल सिंपल टर्म से बताऊंगा, आप जाके डिक्शनरी में भी देख सकते हो। चैस्टिटी का मतलब होता है कि एक लेडी से ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि भैया वो बिल्कुल पायस रहे, बिल्कुल प्योर रहे, ठीक है ना, वो किसी भी आदमी की तरफ मत देखें, ठीक है ना, सेक्सुअल रिलेशनशिप पे तो उसका दिमाग ही नहीं जाना चाहिए। तो इस तरीके की चीजें ये लोग वुमेन से एक्सपेक्ट करते थे। खुद ये तीन शादी करें, चार शादी करें, कहीं भी कुछ भी करें, कोलोनिज्म के नाम पे एक साठ साल का बुढ़ा एक पंद्रह साल की बच्ची शादी कर ले, वो सही है, लेकिन लेडीज से क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये चैस्टिटी करें। तो यहां पे जब Self Respect Movement चलता है तो लेडीज भी उठ के सामने आई और उन्होंने बोला कि आप हमको ये चैस्टिटी के भाषण मत दो। चैस्टिटी का मतलब क्या है कि अपर क्लास सोसाइटी ने जो उनके घर की वुमेन्स है उनको जिस तरीके से घर के अंदर दबा के गुलाम बना रखा है ना, इसे चैस्टिटी आप बोलोगे, ठीक है ना। मतलब ये एक तरीके से वुमेन का शोषण है। हम अपनी चैस्टिटी करने के लिए फ्री हैं, हमें आके आप ये भाषण मत दीजिए कि चैस्टिटी कैसे करनी है। तो ये वुमेन ने भी यहाँ पे बोला, यहाँ पे अपने वुमेन ने भी अपने राइट्स की बात की। एक और यहाँ पे बात निकल के आती है इंपॉर्टेंट पेरियार जी से रिलेटेड, जो मैं आपको बताता हूँ। जब कास्ट सिस्टम में एक्सप्लॉयटेशन की बात आती है तो कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट लड़ने वाले दो लीडर्स हमें हमेशा याद रहते हैं। एक तो हमारे बाबा साहब जिन्होंने हमारा संविधान बनाया, दूसरे ईवी रामास्वामी जी पेरियार। अभी यहाँ पे दोनों के आइडियोलॉजी में थोड़ा फर्क है। बाबा साहब की बात कही जाए तो 1936 के लगभग बाबा साहब ने एक बार कहा कि देखिए हिंदू धर्म में शायद हमको बराबरी ना मिल पाए, इसलिए हम हिंदू धर्म छोड़ देंगे। और लगभग 1936 के 20 साल बाद 1956 अक्टूबर में बाबा साहब ने बुद्धिज्म में कन्वर्ट कर लिया।
ओके, बाबा साहब का बोलना है कि हमने बहुत कोशिश की हिंदू धर्म को रिफॉर्म होने की, नहीं हुआ तो हम हिंदू धर्म छोड़ रहे हैं। जब पेरियार जी के पास ये पूछा गया कि क्या आप बाबा साहब की तरह अपना कन्वर्जन करेंगे, क्या धर्म बदलेंगे, तो पेरियार जो ईवी रामस्वामी नायकर जी थे, जिनको पेरियार कहा जाता है, उन्होंने बोला कि देखिए अगर मैं कन्वर्ट कर लेता हूं तो मुझे हिंदू धर्म को क्रिटिसाइज करने का कोई हक नहीं होगा। ये पेरियार जी की सोच है, ठीक है ना। बाबा साहब ने कन्वर्ट किया, वो उनकी सोच थी। पेरियार जी की सोच क्या है कि देखिए हिंदू सोसाइटी किसी की मोनोपोली नहीं है, कोई धर्म का ठेकेदार उठ के नहीं बोल सकता कि हिंदू धर्म हमारा है। तो अगर हम हिंदू धर्म में हैं तो हमारा फर्ज बनता है कि हम हिंदू धर्म को अपने हिसाब से डेसिफर करेंगे। ये जो अपर कास्ट वाले हैं जिन्होंने हिंदू को एक वैदिक रिलीजन बना रखा है, ये बिल्कुल गलत है। हिंदू धर्म में हर इंसान बराबर है और अगर मैं हिंदू धर्म से कन्वर्ट होकर कोई दूसरे रिलीजन में चला जाता हूं तो मैं एक मॉरल अधिकार खो दूंगा हिंदू धर्म को क्रिटिसाइज करने का। इसलिए पेरियार रामास्वामी जी ने कन्वर्ट करने से मना कर दिया। तो भाई ये काम करने का तरीका था रामास्वामी जी का। चलिए आगे चलते हैं, Temple Entry Movement के बारे में बात करते हैं। देखिए Temple Entry Movement कोई एक मूवमेंट नहीं है, बहुत सारे मूवमेंट्स का मिक्सचर है दोस्तों। यहां पे बात क्या की जा रही है कि भैया टेम्पल्स में एंट्री अलाउ होनी चाहिए। यहां पे मैंने आपको एसएनडीपी मूवमेंट के बारे में बताया था पिछली वीडियो में, श्री नारायण गुरु जी के बारे में बताया था। एन कुमारन आसन ने भी Temple Entry में बहुत काम किया। एक और प्रोमिनेंट सोशल रिफॉर्मर थे जिनका नाम था टी के माधवन। नाम लिख देता हूं मैं यहां पे, टी के माधवन। ये एक पब्लिकेशन भी पब्लिश करते थे जिसका नाम था देश भीमानी। देश भीमानी, D E S H A B H I M A N I, ठीक है ना। इन्होंने भी बात की कि भैया ये जो Temple Entry है ये अलाउड होनी चाहिए लोअर कास्ट के लोगों को, यानी ये जो अपर कास्ट के लोग हैं, धर्म के ठेकेदार जो नीचे के लोगों को दबाते हैं, ये गलत है। यहाँ पे वैकोम नाम की एक जगह है साउथ इंडिया में, ट्रेवनकोर स्टेट का पार्ट था उस समय पे, वहां पे एक मूवमेंट सा उठने लगा Temple Entry को लेके। 1924 में हुआ वैकोम सत्याग्रह। वैकोम सत्याग्रह पे मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाई, हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आप वैकोम सत्याग्रह मेरे नाम के साथ सर्च मारिए, आपको मिल जाएगी यूट्यूब पे। अभी वैकोम सत्याग्रह 1924 में हुआ। वैकोम सत्याग्रह के लीडर कौन थे? केपी केशव। ये वैकोम सत्याग्रह किस लिए था? फर्स्ट ऑफ ऑल ये Temple Entry के लिए था। लोअर कास्ट के लोगों को, जिनको नीचे की तरफ दबा रखा था अपर कास्ट के लोगों ने, वो अपने Temple Entry के राइट्स के लिए लड़ रहे थे। उनका क्या बोलना था कि ये जो हिंदू टेम्पल्स हैं, ये हिंदू टेम्पल्स सारे लो कास्ट के लोगों के लिए खोल दिए जाने चाहिए। हिंदू टेम्पल्स पे जाने वाली जो सड़कें थी ना दोस्तों, उन सड़कों तक पे भी लोअर कास्ट के लोगों को नहीं आने देते थे अपर कास्ट के लोग। उन सड़कों के आसपास जो पानी के सोर्सेस थे उससे पानी नहीं पीने दिया करते थे। भगवान तो सबके हैं ना, पर भगवान को मोनोपोलाइज कर दिया था यहाँ पे।
तो टेंपल में एंट्री की घुसने की परमिशन दो, साथ साथ जो सड़क है टेंपल की तरफ जाती है उस पर भी हम चलेंगे। तो इसके लिए एक सत्याग्रह शुरू हुआ और इस सत्याग्रह को न केवल तमिलनाडु में, आसपास के स्टेट्स में पंजाब तक से सपोर्ट मिला और इनफैक्ट गांधी जी केरला आए थे इस मूवमेंट को सपोर्ट करने के लिए। फिर आप बात करोगे 1931 में जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट सस्पेंड हो गया और एक समय समय के लिए जो नेशनल मूवमेंट था वो खत्म हुआ, उस समय पे फिर से इस Temple Entry Movement की स्टार्ट you know शुरुआत होगी केरला में। यहां पे कुछ और इंपॉर्टेंट अथॉरिटीज निकल के आएंगी, जैसे एक थे के केलप्पन साहब, K E L A P P A N, एक थे आपके पोएट सुब्रमण्यम तिरम्बू, जिनको स्विंगिंग सार्ड ऑफ केरला भी कहा जाता था। इन्होंने भी 16 वॉलंटियर्स को लीड किया और गुरुवायूर जाके टेंपल में बोला कि हम भैया हम जाएंगे, हम पूजा करेंगे, तुम कौन होते हो हमें रोकने वाले। फिर कुछ और कृष्ण you know यहाँ पे मूवमेंट के सपोर्ट में आए लोग जो कि प्रोमिनेंट पर्सनालिटी थी साउथ इंडिया की, जैसे P Krishna Pillai, A K Gopalan. A K Gopalan constituent assembly की बहस में भी बहुत बार आएंगे। फाइनली जब मूवमेंट बहुत ज्यादा होने लगे तो जो महाराजा ऑफ ट्रेवनकोर थे उनको समझ में आया कि भाई अब तो राइट्स देने पड़ेंगे। 12 नवंबर 1936 को महाराजा ऑफ ट्रेवनकोर ने एक प्रोक्लेमेशन इशू किया और ये बोला कि भैया ट्रेवनकोर में जितने भी गवर्नमेंट कंट्रोल टेम्पल्स हैं जो कि गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर है, वहां पे सारे हिंदूज जा सकते हैं, तो चाहे वो अपर कास्ट के हों चाहे वो लोअर कास्ट के हों जा सकते हैं। मद्रास में भी सी राजगोपालाचारी जी ने 1938 में Temple Entry Movement को लीड किया। ठीक है, तो ये एक और चीज मैंने आपको बताई, Temple Entry Movement किसी एक साल में आधारित नहीं है, किसी एक इलाके में आधारित नहीं है। मेनली आप कह सकते हो साउथ इंडिया में था ये, बट साउथ इंडिया के बड़े इलाके में फैला था और मेजर पर्सनालिटीज उस समय की इसमें इन्वॉल्व थी। अगर अगर बात की जाए तो एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन निकल के आता है जिसका नाम है Indian Social Conference. Indian Social Conference की स्थापना किसने की? तो इसमें एक थे आपके एम जी राणाडे और एक थे इसमें आपके रघुनाथ राव। दो लोगों ने मिलके इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की। ठीक है, आप देखोगे जो इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस था ये पहली बार मिला मद्रास में अठारह सौ सत्तासी में, और उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस जिस समय पे और जहां जहां मिलता था वहीं पे इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस के लीडर्स भी मिला करते थे। इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस के लीडर्स का काम क्या था कि भैया सोशल इश्यूज के बारे में बात करेंगे, सोसाइटी को रिफॉर्म करने की बात करेंगे। अब चूंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस जहां जहां पे मिलती थी वहीं पे भी आपका ये इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस भी मिलता था, तो एक तरीके से बोला जाने लगा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो कि एक तरफ पॉलिटिकल बातें करती है, उस इंडियन नेशनल कांग्रेस की सोशल बातों को करने वाला ये इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के सोशल रिफॉर्म सेल की तरह काम कर रहा है।
तो जब भी ये पूछा जाता था कि भाई इंडियन नेशनल कांग्रेस सोसाइटी को रिफॉर्म करने के लिए क्या कर रही है, तो इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की तरफ बोल दिया जाता था। Indian National Congress inter caste marriage को सपोर्ट करता था, पॉलीगैमी को अपोज करता था, यानी एक आदमी बहुत सी बीवी रखे इस चीज को अपोज करता था, कोलिनिज्म को अपोज करता था। कोलिनिज्म में क्या होता है, बेकार सी दकियानुसी वाहियात प्रथाएं थी उस समय पे। कोलिनिज्म मतलब जो अपर कास्ट के मेल्स हैं वो लोअर कास्ट की लड़कियों से शादी कर सकते हैं। तो आप देखोगे अपर कास्ट के मेल जो 50 साल, 55 साल, 60 साल, 65 साल के बुढ़े हो गए, वो 15-15, 20-20 साल की बच्चियों के साथ जो कि लोअर कास्ट थी, कभी-कभी 10 साल की बच्चियों के साथ शादी कर लेते थे, उनका शोषण करते थे। फिर ये तो एजेड होते थे, ये मर जाते थे और वो बच्चियां पूरी जिंदगी विधवा की जिंदगी जीती थी, उनके खिलाफ शोषण, अत्याचार हर कुछ होता था। तो कुलीनिज्म नाम की वाहियात प्रथा, इसके अगेंस्ट बात की इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस ने। फिर इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस ने शुरुआत की प्लेज मूवमेंट। प्लेज होता है मतलब आप किसी चीज की प्लेज ले रहे हो, आप किसी चीज की कसम खा रहे हो। प्लेज मूवमेंट में क्या होगा कि ये लोगों से बोलते थे कि आप प्लेज लो, किसके अगेंस्ट, चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट। तो भाई बच्चों की शादी नहीं होगी, इसके अगेंस्ट आप प्लेज लीजिए। तो प्लेज मूवमेंट को भी शुरुआत की किसने, इंडियन सोशल कांग्रेस ने। फिर आगे बात करें इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस ने Wahabi Walliullah Movement के बारे में बात करते हैं। अब भैया मुस्लिम Reform Movement है, आप नाम से समझ सकते हैं। अब्दुल वहाब थे अरेबिया के, ठीक है ना, इनकी टीचिंग्स थी। और शाह वलीउल्लाह, तो Wahabi Walliullah नाम से समझ लीजिए, वहाबी अब्दुल वहाब जो थे अरेबिया की, उनकी टीचिंग्स, वलीउल्लाह तो शाह वलीउल्लाह थे जो 1702 से लेकर 1763 के टाइम पीरियड में एक्टिव थे, उनकी टीचिंग्स थी। अभी इनकी टीचिंग्स पे आधारित एक रिवाइवलिस्ट मूवमेंट शुरू हुआ मुस्लिम्स के बीच में। ये रिवाइवलिस्ट मूवमेंट किसके अगेंस्ट शुरू हुआ, तो वेस्टर्न इन्फ्लुएंस के अगेंस्ट शुरू हुआ। इंडिया में जो मुस्लिम्स थे उसमें कुछ वेस्टर्न आदतें आ रही थी, ऐसा बोलना था Wahabi Walliullah Movement के लीडर्स को। और Wahabi Walliullah Movement के लीडर्स ने बोला कि ये जो गंदे ख्याल आ आ रहे हैं ना इंडियन मुस्लिम्स में वेस्टर्नाइजेशन वाले, इसको हम हटाएंगे। किसके टीचिंग्स के बेसिस पे हटाएंगे, तो अब्दुल वहाब ऑफ अरेबिया के टीचिंग्स के बेसिस पे और शाह वलीउल्लाह के टीचिंग्स के बेसिस पे ये बोला गया। तो 18वीं शताब्दी में इस वलीउल्लाह मूवमेंट ने, Wahabi Movement ने मुस्लिम्स को ऑर्गेनाइज करना शुरू किया on two fold ideals of this movement. पहला आइडियल इसका क्या था कि भैया इस्लाम के जो चार स्कूल्स है ना, four schools of Muslim jurisprudence, ठीक है ना, जिसने इंडियन सोसाइटी में जो इंडियन मुस्लिम्स थे उनको चार में बांट दिया, इन्होंने इन चार स्कूल ऑफ मुस्लिम थॉट्स को मिलाने की कोशिश की।
अब आप बोलोगे कौन से चार स्कूल्स? देखिए दोस्तों, जो सुन्नी इस्लाम होता है, सुन्नी इस्लाम में चार स्कूल्स ऑफ ज्यूरिस्प्रूडेंस हैं जिसमें उनकी अपनी अपनी टीचिंग्स हैं। एक है हनाफी, एक है मलिकी, एक है शाफी, एक है हनबली। तो ये तो हो गई सुन्नी इस्लाम की बात। उसी तरीके से शिया इस्लाम में तीन मेन सेक्ट्स हैं, ट्वेल्वर्स, जायदीज, इस्लामीज। हालांकि इंडिया में तो सुन्नी मुस्लिम्स डोमिनेंट है, तो चार सेक्ट्स में उस समय में इंडियन मुस्लिम्स बटे हुए थे। Wahabi और Walliullah Movement के लीडर्स ने क्या बोला कि भाई ये जो चार सेक्ट्स में ये इंडियन मुस्लिम्स बटे हुए हैं उससे उनका डीजनरेशन हो रहा है, तो भाई एक काम करो, आप इन चारों स्कूल्स के जो अच्छी टीचिंग्स हैं इनको मिला के मुस्लिम धर्म को रिवाइव करने की कोशिश करो, एक अच्छी टीचिंग देने की कोशिश करो। फिर ये बोला गया कि देखिए रिलीजन में इंडिविजुअल कॉन्शियस का बहुत कुछ लेना देना है, तो कुरान में जो लिखा है, हदीस में जो लिखा है, उसमें जो कंफ्लिक्टिंग इंटरप्रिटेशंस हैं, यहां पे ये लोग, ये लीडर्स ये बोल रहे हैं कि मुस्लिम्स को कह रहे हैं कि भाई आप रैशनल थिंकिंग रखिए, आप अपने इंडिविजुअल कॉन्शियस पे ध्यान दीजिए और आप अपने रिलीजन को खुद साइंटिफिक तरीके से, रैशनल तरीके से इन्फर करने की कोशिश करिए। ऑब्जेक्टिव क्या था? इंडियन मुस्लिम्स को बताना कि देखिए आपके रिलीजन में ही, आपके रिलीजन में ही मॉडर्नाइज चीजें लिखी हैं, आपको किसी और रिलीजन की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। क्योंकि उस समय तक जो क्रिश्चियनिटी धर्म था वो बहुत हद तक इंडिया में हिंदूज और मुस्लिम्स दोनों को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा था, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये जो स्कूल है वलीउल्लाह स्कूल, तो वो जो मुस्लिम्स का कन्वर्जन हो रहा था ना क्रिश्चियनिटी में, उसके अगेंस्ट भी ये था। प्लस ये जो दकियानूसी ख्यालात थे, दकियानूसी ख्यालात मतलब जो वेस्टर्न थॉट्स आ रहे थे, तो वेस्टर्न थॉट्स बहुत ज्यादा मॉडर्नाइज होते हैं, तो उसके अगेंस्ट था ये। फिर आप बात करोगे कि इन टीचिंग्स को इंडिया में किसने पॉपुलराइज किया, तो एक थे शाह अब्दुल अजीज और एक थे सैयद अहमद बरेलवी। शाह अब्दुल अजीज और सैयद अहमद बरेलवी ने वलीउल्लाह की टीचिंग को इंडिया में बताया और उसको पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव दिया। पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव देना किसी भी चीज को इंडिया में देखिए जरूरी हो जाता है। अगर आपको किसी भी चीज को इंडिया जैसी कंट्री में सक्सेसफुल बनाना है तो उसके लिए आपको भाई उसके फाइनल, मतलब एक फाइनल ऑब्जेक्टिव तक लेके जाना पड़ेगा और फाइनल ऑब्जेक्टिव ले जाने के लिए चीजों को पॉलिटिसाइज करना जरूरी है। क्योंकि अगर किसी टीचिंग को प्रोपोगेट करना है तो आपको उसके पैरेलल पॉलिटिकल सिस्टम को प्रोपोगेट करना पड़ेगा। क्योंकि इंडिया में ब्रिटिशर्स जो क्रिश्चियनिटी को प्रमोट कर रहे थे और अब जो मॉडर्नाइज थॉट, वेस्टर्नाइज थॉट को प्रमोट कर रहे थे, वो अपने पॉलिटिकल कंट्रोल के दम पे प्रमोट कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं Walliullah Movement और Wahabi Movement के लीडर्स को पता था कि अगर अपनी आइडियोलॉजी प्रमोट करनी है तो पॉलिटिकल ताकत बढ़ानी पड़ेगी।
फिर उन्होंने बोला कि जो अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस हैं इसको हटाइए। सैयद अहमद जी जो थे उन्होंने बोला कि भाई हमको प्योर इस्लाम को फॉलो करना है और हमको उस सोसाइटी को जाना है, वो सोसाइटी जो प्रॉफिट साहब के समय पे थी अरेबिया में, और इंडिया जो ये आज की डेट में दार उल हर्ब बना हुआ है। अब यहां पे कुछ कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स भी आएंगे, ठीक है ना, जैसे कि इंडिया को इन्होंने बोला दार उल हर्ब, एच ए आर बी है, दार उल हर्ब। दार उल हर्ब मतलब लैंड ऑफ द काफिर, काफिर का मतलब यहां पे जो लोग मुस्लिम्स नहीं है। और इन्होंने बोला कि इस दार उल हर्ब को हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे, दार उल इस्लाम में। तो मतलब ये जो लैंड ऑफ काफिर्स बना हुआ है इसको हम लैंड ऑफ इस्लाम में बदल देंगे। अब यहां पे जब एक पॉलिटिकल मूवमेंट आएगा और आप दार उल हर्ब से लेके दार उल इस्लाम की फिलॉसफी लेके आओगे तो कहीं ना कहीं आप दूसरे रिलीजन्स के साथ कंफ्लिक्ट में आओगे, और ये आए भी। तो ये पंजाब में जो सिख्स थे ना उसके साथ कंफ्लिक्ट में आए। लेकिन फाइनली आप देखोगे 1839 में रंजीत सिंह की मृत्यु हो जाएगी और 1849 तक आते आते पंजाब के पूरे इलाके पे ब्रिटिशर्स का कब्जा हो जाएगा, और उसी कुछ इलाके में ये वलीउल्लाह और Wahabi Movement भी एक्टिव था। तो शुरुआत में ये जो मूवमेंट सिख्स के अगेंस्ट हुआ वो बाद में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट हो जाएगा, तो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ने लगेंगे। फिर अट्ठारह सत्तावन की जब क्रांति होगी तो एंटी ब्रिटिश फीलिंग फैलाने में इन वहाबीज का काफी रोल होगा। लेकिन 1870s में एक मैसिव क्रैकडाउन होगा और इस Wahabi Movement को पूरी तरीके से दबा देगी इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। हालांकि 1870s में डायरेक्ट ब्रिटिश रूल था, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी तो अठारह सौ सत्तावन के बाद डिसॉल्व कर दी गई थी। तो यहाँ पे मैं वीडियो कंप्लीट करता हूँ दोस्तों। टीटू मूर और फराइजी मूवमेंट रह गया है जिसको मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। Thank you for watching this video friends. I hope आपको वीडियो समझ में आई, मेरे समझाने का तरीका समझ में आया। Good bye.